हाय बाबू, हम लोग लास्ट क्लास में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स को देखे हैं। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का ही एक टॉपिक है equipotential surface. Equipotential surface सम विभवी तल। दो नंबर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में भी ये पूछा जा सकता है। सबसे पहले तो ये जानना है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस है क्या। अगर एक ऐसा सरफेस हम लें जिसके सभी पॉइंट पर A B C D E F G यहाँ जेड, कोई भी पॉइंट अगर लें, अगर उसका पोटेंशियल बराबर बराबर, इसका भी भी, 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 तो हम ऐसे सरफेस को कहते हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस। मतलब वैसा सरफेस जिसके प्रत्येक पॉइंट पर पोटेंशियल का मान जीरो होता है, पोटेंशियल का मान जीरो होता है, उसको हम कहेंगे इक्विपोटेंशियल सरफेस। ठीक है, आप चाहें तो फिगर भी बना सकते हैं, नहीं भी बना सकते हैं। ठीक है, फिगर अगर बनाना है थोड़ा साफ बना लो इस तरह से, ताकि चेक करने वाला को भी लगे कि भाई फिगर भी अच्छा बना रहा है बच्चा। ये एक सरफेस है, यहाँ पॉइंट ले लो वन, यहाँ पॉइंट ले लो टू, यहाँ पॉइंट ले लो थ्री, यहाँ पॉइंट ले लो फोर, यहाँ पॉइंट ले लो फाइव, और इसका पोटेंशियल अगर भी है तो इसका भी भी होगा, इसका भी भी होगा, इसका भी भी होगा, इसका भी भी होगा। नहीं तो लिखोगे वैसा सरफेस, वैसा सरफेस जिसके प्रत्येक पॉइंट्स का पोटेंशियल, ब्रैकेट में लिखोगे विभव, बराबर बराबर प्राप्त होता है, बराबर बराबर प्राप्त होता है, कॉमा देकर लिखेगा इक्वी पोटेंशियल सरफेस कहलाता है। मतलब वैसा सरफेस जिसके प्रत्येक पॉइंट पर पोटेंशियल हमको बराबर बराबर मिले, उसको हम बोलेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस। जरा देखो, कोई दो पॉइंट हम लें इक्वी पोटेंशियल सरफेस का, जैसे वन और टू अगर लें, तो वन और टू अगर लें, दोनों के बीच अगर वोल्टेज निकालने का कोशिश करें तो क्या होगा? आ, जैसे मान लो हम निकालना चाह रहे हैं वी वन टू, तो वी वन टू मतलब V one minus V two, तो we one कितना है, वी वन भी है वी और we to भी है वी, और ये हो जाएगा जीरो। हम निकालना मान लो चाह रहे हैं वी थ्री फोर, इसका मतलब V three minus V four, तो वी थ्री कितना है हमारा, वी थ्री है वी, और वी फोर भी हमारा क्या है, वी फोर भी है वी, तो वी थ्री फोर हमारा क्या हो गया, जीरो। तो हम देख क्या रहे हैं, ये हमारा है पोटेंशियल डिफरेंस, क्योंकि दो पॉइंट के बीच का निकाल रहे हैं पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज। हम देख रहे हैं कि किसी इक्वी पोटेंशियल सरफेस का वोल्टेज क्या होता है, वो बराबर बराबर होता है। मतलब किसी इक्वी पोटेंशियल सरफेस के दो पॉइंट के बीच का वोल्टेज हमेशा जीरो मिलेगा। दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा जीरो मिलेगा। तो हम ऐसे भी इसको डिफाइन कर सकते हैं कि वैसा सरफेस जिसके दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस हमेशा जीरो रहे, उसको हम लोग कहेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस। नहीं तो इस तरह से भी इसको डिफाइन किया जाता है। वैसा सरफेस जिसके किन्हीं दो पॉइंट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस पोटेंशियल डिफरेंस या वोल्टेज हमेशा ही जीरो प्राप्त हो, हमेशा ही जीरो प्राप्त हो, कॉमा देकर लिखिएगा, इक्विपोटेंशियल सरफेस कहलाता है। इक्विपोटेंशियल सरफेस कहलाता है। अब सवाल है, अगर तुम ये परिभाषा लिखे हो तो तुमको दिखा भी देना चाहिए कि कैसे तुम ये बात कह रहे हो। तो यहां से लिखो चित्र से, चित्र से अगर हम कोई भी दो पॉइंट लें तो इसमें हम लेते हैं one two, V one two, तो क्या लिखेंगे इसको, V one minus V two. और जरा चित्र में देखो we one कितना है, तो we one है V और we to कितना है, ये भी है V और हो गया जीरो, तो we one two कितना हो गया, जीरो हो गया। इसी तरह से जरा देखो V पुनः we to three, क्या इसको लिखेंगे, V two minus V three. तो we to दूसरे पॉइंट का पोटेंशियल क्या है, V, और तीसरे पॉइंट का पोटेंशियल क्या है, और we to three हमारा हो गया जीरो। इसी तरह कोई और तुम ले लो, कोई और एक उदाहरण ले लो, तो कोई भी ले लो, एक, अ, थ्री फाइव ले लो, तो भी थ्री फाइव, तो क्या लिखेंगे, V three minus V five. तीसरे पॉइंट का वोल्टेज क्या है, सॉरी पोटेंशियल क्या है, V है, और पांचवें पॉइंट का पोटेंशियल क्या है, V है, तो भी थ्री फाइव भी क्या हो गया। तो इस हिसाब से अगर देखें, इसके आधार पर अगर देखें तो हम ये भी कह सकते हैं कि वैसा सरफेस जिसके दो पॉइंट्स के बीच का वोल्टेज जीरो प्राप्त हो उसको हम इक्विपोटेंशियल सरफेस बोलेंगे, ठीक ना। अब जरा सा आओ, हम लोग एक जब पढ़ रहे थे पोटेंशियल डिफरेंस वाला टॉपिक, तो वहां एक चीज हम लोग देखे हैं कि potential difference V A B बराबर हम क्या लिखते हैं, तो वी ए बी बराबर हम लिखे थे W B A by Q लिखे थे।
We one two अगर हमको लिखने बोले तो क्या लिखेंगे? डब्ल्यू टू वन बटे क्यू। जो नहीं पढ़े हो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वाला टॉपिक पहले वो पढ़ लो फिर इसको देखना। जैसे मान लो we to four अगर बोला जाए तो हम क्या इसको लिखेंगे? W four two by Q. V one three अगर बोला जाए तो हम लोग लिखेंगे इसको W three one by Q. तुम लोग को याद आ रहा होगा। और हम यहां क्या देख रहे हैं इक्विपोटेंशियल सरफेस में, चाहे ये हो चाहे ये हो या ये हो, जीरो हो रहा है। तो अगर इसको हम जीरो कर दें तो W two one by Q, W two one zero हो गया। अगर इसको हम जीरो कर दें तो W four two by Q, तो डब्ल्यू फोर टू भी हमारा जीरो हो गया। इसको अगर हम जीरो कर दें तो W three one by Q, W three one भी हमारा जीरो हो गया। कहने का मेरा क्या मतलब है कि अगर इक्विपोटेंशियल सरफेस अगर कोई है, इक्विपोटेंशियल सरफेस यदि कोई है तो किसी दो पॉइंट के लिए, किसी दो पॉइंट के लिए या किसी दो पॉइंट के बीच हमेशा ही वर्क डन जीरो मिलेगा। किसी दो पॉइंट के बीच हमेशा ही वर्क डन हमको क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। तीन और चार अगर है तो तीन और चार के बीच वर्क डन हमको जीरो मिलेगा। कहने का मेरा मतलब यह है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस में किसी भी दो पॉइंट के बीच अगर हम चार्ज को लेकर जाते हैं तो इस स्थिति में किया गया कार्य जीरो हमको प्राप्त होता है। यह क्लियर है नहीं? लिखोगे इस बात को, इक्विपोटेंशियल सरफेस के दो पॉइंट्स के बीच वर्क डन, ये ऑब्जेक्टिव में आ सकता है छोटू, ये ऑब्जेक्टिव के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो कोई भी इक्विपोटेंशियल सरफेस बना लीजिए आप और कोई भी दो पॉइंट आप चुन लीजिए, तो ए और बी, यही दो हम चुन लेते हैं। और अगर हम वोल्टेज ए से बी की ओर निकाल रहे हैं तो हमको चार्ज को बी से ए के तरफ लेके जाना होगा। तो चार्ज हम बी से ए के तरफ लेके जा रहे हैं तो हमारा वर्क भी कितना होगा? W B A. Clear? और इसका अगर पोटेंशियल हम देखें तो क्या होगा? भी, और इसका भी पोटेंशियल क्या होगा? भी। क्यों? क्योंकि ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है, इक्वी पोटेंशियल सरफेस। तो यदि ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है तो अब यहां पर हमको निकालना है ए बी के लिए वोल्टेज। तो ए बी के लिए वोल्टेज हमारा क्या हो जाएगा, वी ए बी। तो इसको हम लिख सकते हैं W B A by Q लिख सकते हैं। और वी ए बी को हम क्या लिख सकते हैं, तो वी ए बी को हम लिख सकते हैं V A minus V B, V A minus V B. और यहां हमारा हो गया V A minus V B बराबर W B A by Q. Clear. अब यहां पर देखो क्या है, वी ए का मान फिगर में देखो हम क्या माने हैं, वी ए का मान हमारा है V और वी बी का भी मान हमारा है V। तो यहां पर रखो और देखो क्या आ रहा है। तो वी ए ये भी हमारा है V और वी बी ये भी हमारा है V, और यहां से ये हो गया W B A by Q, ये हो गया zero W B A by Q, और यहां से डब्ल्यू बी ए हमारा क्या हो जाएगा, अगर हम यहां से सॉल्व करें तो हमारा डब्ल्यू बी ए जो हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो। कहने का मेरा मतलब यह है कि अगर इक्विपोटेंशियल के किसी दो पॉइंट के बीच चार्ज को डिस्प्लेस्ड किया जाए तो कोई कार्य नहीं करना होगा हमको, वहां जीरो वर्क डन हमको प्राप्त होगा। जैसे मान लो अगर ये इक्विपोटेंशियल सरफेस है, कोई आदमी यहां से चार्ज को उठा के यहां लाता है तब भी हमको कार्य कितना करना होगा, जीरो। कोई आदमी यहां से चार्ज को उठा के यहां लाता है तब भी कार्य कितना करना होगा, जीरो। मतलब there is no work done in equipotential surface when an external agent is displaced a charge from one point to another point. किसी इक्विपोटेंशियल सरफेस में यदि कोई एक्सटर्नल एजेंट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक चार्ज को लेकर जाता है तो उसको कोई भी एक्सटर्नल वर्क कर, नहीं करना पड़ेगा, कोई कार्य उसको नहीं करना पड़ेगा। ये ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन है, आ सकता है। लिखिए, यह स्पष्ट है कि है कि किसी इक्विपोटेंशियल सरफेस, किसी इक्विपोटेंशियल सरफेस के दो पॉइंट्स के बीच चार्ज को डिस्प्लेस्ड करने पर, चार्ज को डिस्प्लेस्ड करने पर वर्क डन जीरो प्राप्त होता है, वर्क डन जीरो प्राप्त होता है। क्लियर? अब आइए, अब एक चीज और हम लोग देखे हैं कि वर्क डन डब्ल्यू बराबर, ये याद रखना, ई डॉट डी आर, ये आगे हम लोग प्रूव भी करेंगे। नहीं, ई डी आर वहां लिए थे, यहां ई डॉट डी आर हम लोग लेते हैं, एक्चुअली यही होता ही है, E D R cos theta, ठीक ना। तो E dot D R W बराबर होता है, तो यहां पर डब्ल्यू बी ए अगर हम देखें तो हमारा क्या हो जाएगा, E D R cos theta हो जाएगा। और डब्ल्यू बी ए बराबर क्या है यहां जरा देखो, इक्विपोटेंशियल सरफेस में तो जीरो है, तो यहां से अगर देखें E D R cos theta, E D R को इधर लाओ तो जीरो बटे ई डी आर बराबर कॉस थीटा, तो कॉस थीटा बराबर हमारा क्या हो गया जीरो, और कॉस जीरो का मान कितना होता है, तो कॉस 90 डिग्री के बराबर ये होता है, मतलब थीटा बराबर 90 डिग्री, मतलब थीटा 90 डिग्री कहने का मतलब है कि ई और डी आर के बीच का जो एंगल होगा, ई और डी आर के बीच का जो एंगल होगा वो हमेशा ही परपेंडिकुलर होगा। मतलब अगर कोई इक्विपोटेंशियल सरफेस है उसमें जो भी डीएल हो, तो डीएल अगर आ, हम ऐसे ले रहे हैं, ये अगर मेरा डीएल है तो समझ जाना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, डीएल अगर हमारा इधर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर होगा। मतलब डीएल स्मॉल एलिमेंट के, मतलब डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर हमेशा होगा, ठीक है। जो डिस्प्लेसमेंट है उसके परपेंडिकुलर हमेशा होगा इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी। या ऐसे भी कह सकते हो कि इक्विपोटेंशियल सरफेस में इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ही सरफेस के, डीआर मतलब क्या है, सरफेस की लंबाई, या सरफेस भी कह सकते हो, सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। अगर ये कोई कंडक्टर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा परपेंडिकुलर होगा इस सतह के, इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा परपेंडिकुलर होगा इस सतह के। याद करो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस में भी हम लोग ये बात देखे थे, वहां हम तुमको ये प्रूव नहीं करके बताए थे कि क्यों परपेंडिकुलर होता है, और यहां पर ये क्लियर हो गया कि हमेशा सतह के परपेंडिकुलर होगा इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को दिखाने के लिए या इलेक्ट्रिक फील्ड को दिखाने के लिए ही हम लाइंस को प्रयोग में लाते हैं ना। तो यहां से ये क्लियर है, इसको भी लिख लो तीर लगाकर। यह स्पष्ट है कि, यह स्पष्ट है कि किसी इक्विपोटेंशियल सरफेस में electric lines of forces, electric lines of forces हमेशा ही, हमेशा ही सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, हमेशा ही सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, हमेशा ही सरफेस के परपेंडिकुलर होता है। मतलब जैसे मान लो ये कोई सरफेस है और इक्विपोटेंशियल सरफेस है, तो इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस क्या होगा, सरफेस के परपेंडिकुलर, ऐसे सरफेस के परपेंडिकुलर, ऐसे सरफेस के परपेंडिकुलर, ऐसे सरफेस के परपेंडिकुलर, ऐसे। अब देखो ये बाहर निकल रहा है इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस, इसका मतलब इस पर प्लस चार्ज है, और अंदर क्या है, चूंकि कंडक्टर है तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इसलिए नहीं जाएगा। ठीक, अब जैसे मान लो कोई इक्विपोटेंशियल सरफेस ऐसे है और पॉजिटिव चार्ज है, या मान लो निगेटिव चार्ज है इस पर ऐसे, तो निगेटिव चार्ज अगर है तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस ऐसे परपेंडिकुलरली टर्मिनेट होगा, ऐसे, इस तरह से, ऐसे ये टर्मिनेट हो रहा है, देख लो यहां इस तरह से टर्मिनेट होगा, इधर से भी आएगा टर्मिनेट होगा, लेकिन 90 डिग्री पर, ठीक है। तो ये सब ऑब्जेक्टिव में तुम्हारा प्रयोग होगा।
तो ये आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस था, नहीं? और इक्विपोटेंशियल सरफेस में क्या क्वेश्चन पूछ सकता है ये देख लो। पहला, इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या है? दूसरा, इक्विपोटेंशियल सरफेस के विशेषता को लिखें। यही दो क्वेश्चन यहां से बन सकता है। ठीक है छोटू, तो इस तरह से आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस का जो टॉपिक है ये छोटू समाप्त हुआ। और कल हम लोग जो है नए टॉपिक में प्रवेश करेंगे। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।